वेलकम. हम पढ़ेंगे carbon nano tube. Carbon nano tube को हम CNT भी बोलते हैं, ठीक है। Carbon nanotube होती क्या है, देखो इसके नाम से ही पता चल रहा है कार्बन की बनी हुई है, ठीक है। और ये एक नैनो मटेरियल्स होती हैं, that's why there is nano. और ये ट्यूब की शेप में होती है, ठीक है। ये शेप होती है इनकी, जैसे पाइप की होती है ना, हॉल होती है अंदर से, ये इनकी ट्यूब की शेप होती है, ओके। तो वैसे तो इसके नाम में ही सब कुछ आ गया। अब आगे पढ़ते हैं कार्बन nanotubes क्या होती हैं। Carbon nanotubes जो होती हैं वो एक नैनो मटेरियल होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब देखो 1991 तक ना, 1991 तक सिर्फ दो मेन एलोट्रॉप्स पता थे कार्बन के, कौन कौन से, डायमंड और ग्रेफाइट, ठीक है। दो मेन एलोट्रॉप्स पता थे हमें कार्बन के, एक तो था डायमंड और एक है ग्रेफाइट, दो। पर 1991 में ये जापानीज फिजिस्ट हैं सु, सुमियो लिजीमा, इन्होंने क्या इन्वेंट करा, Carbon nanotube इन्वेंट करा, जो कि एक और एलोट्रॉप है किसका, कार्बन का, ठीक है। अब कार्बन ट्यूब होती कैसी है, nanotubes होती हैं, ये Carbon nanotube हॉलो होती हैं, ठीक है, ट्यूब होती हैं जो कि carbon of nano scale diameter की बनी होती है। देखो अगर ये कोई क्यूब है, ये क्यूब है, ठीक है, इसकी डायमेंशन क्या होगी, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट, तीनों डायमेंशन होगी। इन तीनों में से कोई भी डायमेंशन, कोई एक भी अगर हमारी नैनो रेंज में आ जाती है तो इसको हम नैनो मटेरियल बोलेंगे, ठीक है। अब नैनो रेंज क्या होती है, 1 नैनोमीटर से लेके 100 नैनोमीटर तक की रेंज को हम नैनो रेंज कहते हैं। अगर इसके अंदर इसकी एक भी डायमेंशन आ जाती है, इसका मतलब ये हमारा नैनो मटेरियल है। नैनो मटेरियल ऐसे मटेरियल होते हैं जिनकी कोई भी एक डायमेंशन नैनो रेंज में आए, ठीक है। अब पता ही होगा आपको 1 नैनो इक्वल्स टू क्या होता है, ten to the power minus nine metre, ठीक है। अब ये जो ट्यूब होती है, ये ट्यूब ये शेप होगी। अब इस ट्यूब का एक लेंथ होगा, एक क्या होगा, डायमीटर होगा, ठीक है। तो जो डाया होता है इन Carbon nanotube का, ये डायमीटर जो होता है नैनो स्केल डायमीटर होता है, नैनो स्केल में होता है डायमीटर, ठीक है। इनको क्या कहा जाता है, CNTs कहते हैं, इनको बकी ट्यूब्स भी कहते हैं, ओके। Nanotubes जो होती हैं कैसे फॉर्म होती हैं, देखो अगर आप एक टू डायमेंशन ये पेपर, एक टू डी, टू डी है, ठीक है पेपर, ये एक शीट मान लो, ग्रेफाइन, ग्रेफाइट की शीट मान लो, ठीक है। अब इस शीट को अगर हम रोल डाउन करें ऐसे, ठीक है, कई रोल कर, काफी सारे ये, तो हमने इसको रोल कर लिया तो ये अब अंदर से हॉलो है ना, ठीक है, ये तो ऐसे ही हमारी फॉर्म्ड होती है nanotubes. कैसे, folding and rolling two dimension graphite into a cylindrical shape structure, तो ये हमारा एक सिलेंड्रिकल शेप स्ट्रक्चर आ जाता है, ठीक है।
Nanotubes कैसी होती हैं? हॉलो होती है अंदर से इनसाइड डायमीटर जो होता है इनका वन टू थ्री नैनोमीटर तो ये नैनो रेंज में आ गया इनका डायमीटर जबकि जो लेंथ होगी इनकी, वो ज़्यादा बड़ी होती है लार्जर होती है as comparison to its diameter ठीक है? As comparison to its diameter अब देखो आप, जो इसका डायमीटर है वो तो हमारा नैनो रेंज में आ गया, ठीक है? पर जो इसकी लेंथ है वो नैनो रेंज में नहीं आती, वो लंबी होती है। जो एक ह्यूमन हेयर होता है, अगर हम एक ह्यूमन हेयर देखें ह्यूमन हेयर देखें अगर हम एक, ये हमारा सर का बाल है, इससे भी कई गुना ज़्यादा कम डायमीटर होता है हमारी जो नैनो ट्यूब्स होती है, उनका कितनी टाइनी होती हैं, ठीक है? ये वही लिखा है सीएनटी जो फॉर्म होती है टू डायमेंशन ग्रेफीन शीट से होती है, ठीक है? वही ग्रेफाइट शीट का ये फॉर्म होता है। और इसमें पता है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है इसमें? इनमें मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ठीक है? बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ इनमें होती हैं, ठीक है? अब वो हम इसकी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे कौन कौन सी इसकी वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रॉपर्टीज़ हैं। कार्बन nanotubes कैसी होती है? स्टिफ होती हैं, जैसे कि हमारा डायमंड स्टिफ होता है, डायमंड बहुत स्टिफ होता है। ग्रेविटेशनल वेट होता है nanotubes का, वो बहुत ज़्यादा लो होता है। कहने का मतलब ये जो है, अगर आप इसको ऊपर से ऐसे फेंकोगे तो ग्रेविटी की वजह से नीचे नहीं आएगी, ये फ्लोट भी कर सकती हैं एटमॉस्फेयर में, ठीक है? इतनी nanotubes की ग्रेविटी इतनी कम होती है बहुत ज़्यादा। जो डेंसिटी होती है carbon nano tube की, वो वन बाय फोर होती है स्टील की, ठीक है? स्टील से कम होती है। देखो डेंसिटी कम है, ग्रेविटेशनल वेट भी कम है, पर स्टिफ है है ना? ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है इसकी स्टिफनेस। जो अब हमारी carbon nano tubes हैं, ये टेन टाइम्स स्ट्रॉन्गर है स्टील से, इंपॉर्टेंट है। देखो कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है स्टील से, ठीक है, स्टील से भी इतनी स्ट्रॉन्ग है। इनकी हाई थर्मल कैपेसिटी होती है, twenty times stronger than steel. Thermal capacity मतलब अगर आप इनको टेम्परेचर दो तो एक्सपेंड नहीं होंगी, ये टेम्परेचर को झेल सकती हैं, ठीक है। Not expand on heating like steel, therefore CNT जो है इसके यूजेस हो जाएँगे, इसलिए काफी सारे ब्रिजेस में और एयरक्राफ्ट मटेरियल्स में ये यूज होती हैं, इसी वजह से इनकी ये प्रॉपर्टीज हैं, इसलिए। आगे देखते हैं, carbon nano tube में देखो हर एक जो कार्बन होता है वो सराउंडेड होता है थ्री कार्बन से, ठीक है। किसके थ्रू? कोवलेंट बॉन्ड के थ्रू। इनके बीच में कौन सा बॉन्ड होता है? कोवलेंट बॉन्ड होता है, कार्बन कार्बन कोवलेंट बॉन्ड होता है। और जिसकी लैटिस की शेप बन जाएगी वो कैसी होती है? Hexagon, meth eth prop but pent hex, ऐसे करके हेक्सागन हेक्सागन शेप में बनता है, ठीक है। कुछ इस तरीके से ऐसी शेप्स बना लेते हैं।
एक और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इलास्टिक होती है, ठीक है, गुड कंडक्टर होती है हीट की, और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी भी इनकी अच्छी होती है, ठीक है। और ये केमिकली स्टेबल होती है, एकदम रिएक्ट नहीं कर जाएँगे एटमॉस्फेयर में, अगर ऑक्सीजन है या फिर कोई भी अदर एलिमेंट है तो ये एकदम रिएक्ट नहीं करती, ये रेसिस्ट करती है कोरोजन को भी, ठीक है। जैसे स्टील में कोरोजन हो जाता है वो वाली बात नहीं होती इनमें। अब इनके एप्लीकेशन देखते हैं, इनकी कितनी सारी प्रॉपर्टीज हैं, तो ये इन हम इसको अप्लाई कर सकते हैं अलग अलग फील्ड में। अब देखते हैं हम इसको कहाँ कहाँ अप्लाई करते हैं। देखो एक तो breast cancer tumour distribution destruction, breast cancer tumour destruction, nanotubes जो होती हैं यूज होती हैं डेस्ट्रॉय करने के लिए, खराब कर, मतलब डेस्ट्रॉय करने के लिए जो ब्रेस्ट का कैंसर ट्यूमर है, ट्यूमर को खत्म करने के लिए। ये क्या करती है, एंटीबॉडीज के साथ जाती हैं nanotubes, और ये प्रोटीन जो होता है हमारे कैंसर का वो इनको अट्रैक्ट करता है, ठीक है, बाय कैंसर सेल्स जो होती हैं, ठीक है, कैंसर सेल्स में जो हमारा प्रोटीन होगा वो अट्रैक्ट करता है nanotube को एंटीबॉडीज के साथ। तो nanotube जो है वो एब्जॉर्ब करके रखती है लेजर बीम को, और फिर वो जाके बैक्टीरिया को ट्यूमर के मार देती है। That means जहां पे ट्यूमर है वहां पे nanotube एंटीबॉडीज गई nanotube के साथ, nanotube के अंदर एंटीबॉडी रख के भिजवा दो टारगेट एरिया पे, ठीक है। फिर उसके बाद में वहां पे जाएंगी तो जो प्रोटीन होगा वो इन nanotubes को अट्रैक्ट कर लेगा अपनी तरफ, और फिर nanotubes के अंदर जो लेजर बीम है उसे बैक्टीरिया मार देंगी, ठीक है। इससे हमारी जो हेल्दी सेल है वो डैमेज नहीं होती है, जो हमारी टारगेटेड सेल है वहीं पे जाके वर्क होता है। जैसे ड्रग डिलीवरी सिस्टम में होगा, आगे पढ़ेंगे। विंड मिल ब्लेड्स क्या होते हैं, देखो इनमें क्या होता है, इनमें कैसे यूज करेंगे, nanotubes होती हैं वो विंड मिल ब्लेड्स में यूज होते हैं, क्योंकि देखो इनका हमने पीछे पढ़ा कि इनका जो वेट है, ग्रेविटेशनल वेट भी इनका बहुत कम होता है, इनका वेट खुद का भी डेंसिटी कम होती है, वेट कम होता है। इसकी वजह से एफिशिएंटली जो विंड मिल है उसमें जो हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं वो इंक्रीज हो जाती है। विंड मिल्स क्या होती है, देखो ये हमारी विंड मिल है, ये ऐसे लगी रहती है, ठीक है। अभी इधर से हवा चलेगी तो ये घूमती है, और फिर जब ये रोटेट होती है तो इनकी वजह से क्या होती है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो ये हमारी विंड मिल हो गई। अब विंड मिल में इनका यूज करेंगे, लाइट वेट है, जब कोई चीज लाइट वेट लगेगी तो वो ज्यादा घूमेगी, ठीक है। जब यहाँ पे विंड चलेगी तो वो ज्यादा रोटेट होगी, उसकी वजह से ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो सकती है, तो इंक्रीज हो जाती है, प्रोड्यूस हो जाती है more electricity at faster rate, ज्यादा रेट में हमें ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी मिलती है। फिल्ट्रेशन में कैसे यूज कर सकते हैं, CNTs can be separate particle of size, जितना जिसका भी साइज जो है बड़ा होगा इनसे, इनके diameter of carbon nano tube से, तो वो फिल्ट्रेशन के थ्रू निकल जाएगा, ठीक है। अगर इनका डायमीटर वन से लेके थ्री नैनोमीटर है तो इससे बड़े बड़े जो भी पार्टिकल्स होंगे उन सबको हम इसके थ्रू क्या कर सकते हैं, फिल्टर कर सकते हैं। देखो can be separated particles of size greater than the diameter of carbon nanotubes during filtration, they can be use to trap smaller size ions from solution. अगर सॉल्यूशन में आयंस है उनका साइज स्मॉलर है जो कि इनके डायमीटर से बड़ा है, देखो बहुत छोटा डायमेंशन है ये ना, तो उनको क्या करती है, ट्रैप कर लेती है। अब CNT nano cylinders, अब जो हमारी गैसेस होती हैं, जैसे H2 और या फिर एनर्जी और बैटरीज व्हीकल्स में, इन सबको ना देखो बेसिकली ना सी एन टी जो होती है वो एनर्जी को स्टोर कर सकती है। कार्बन nanotubes क्या कर सकती है? एनर्जी को स्टोर कर लेती है inside the carbon nanotubes है ना? और problem of H two storage जब हम कहाँ पे स्टोर करें, क्योंकि बहुत ज्यादा हजार्डस होती है, तो हम उसको आराम से सी एन टी में स्टोर कर सकते हैं, एनर्जी हम स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। ये जो होती है carbon nanotubes, ये क्या एब्जॉर्ब कर सकती है? इंफ्रारेड लाइट को एब्जॉर्ब कर लेती हैं। इसकी वजह से ऑप्टिक्स इंडस्ट्री में इनका बहुत ज्यादा एप्लीकेशन है। ऑप्टिक्स इंडस्ट्री में इनका बहुत एप्लीकेशन होता है, क्यों? क्योंकि इंफ्रारेड लाइट को क्या कर सकती है? एब्जॉर्ब कर लेती है अपने अंदर। और ड्रग डिलीवरी सिस्टम में भी इनका बहुत यूज होता है। ड्रग डिलीवरी मतलब ड्रग मतलब हमारा कोई भी मेडिसिन है उसको हमें डिलीवर करना है। सपोज कोई ये बंदा है ना, इसको यहाँ पे, इसके यहाँ पे प्रॉब्लम है, यहाँ पे इसको थोड़ा कैंसर है, है ना, तो जो इसकी यहाँ पे सेल्स हैं वो डैमेज होती जाएँगी, फिर वो एक्यूमुलेट होती जाएँगी तो उससे ट्यूमर बन जाएगा। तो इसको यहाँ पे इस, इस जगह टारगेट कराना है कोई ड्रग, तो हमने उसको nano tube के अंदर ड्रग को रख देते हैं अलग अलग तरीके से। फिर उसके बाद में ये उसके आगे रिसेप्टर लग जाता है जो यहाँ जाके इनकी सेल के प्रोटीन को अटैच हो जाएगा, तो फिर वो रिसेप्टर जो होगा इसके अंदर जो एंटीबॉडीज है उन सेल में चली जाएँगी। तो इससे वही सेल को हम ट्रीट करते हैं जो डैमेज है, और अदर, अदर सेल्स जो होती हैं उन, वो हेल्दी सेल उन पे फर्क नहीं पड़ता। अगर डायरेक्ट ड्रग लोगे तो वो पूरी बॉडी पे साइड इफेक्ट दिखाता है, ठीक है। इस लेक्चर में इतना ही। Thank you so much.